Equivalent Mass और Equivalent Weight यहρώएद ल्यवेयरद यह Chemistry के बहुत इंप्पॉर्टेंट चीज है Chemistry में अभी yön सारी Chemical Equations हम लोग बताने होती फिर भी हमारे कोन Chemical한 Reaction में StereoGeometric calculation करने होती है तो उन सब का जो relation है वो Equivalent Mass से चलता है Small Concept से पहले आपकी Equivalent Mass की Concept ही चल देती केमिस्ट्री में आप लोग एक बात हमेशा घ्यान देएगा मास और वेट तोनों ही सेम चीज़ होती है ठीक है मास और वेट आज सेम इन केमिस्ट्री कि फिजिक्स में मास मीज मास और वेट मीज एमजी यह आपकी इक्वल नहीं ठीक है तो मास और वेट इन दो चीज़ों में आपका एक फंडामेंटली डिफ्रेंट सोथा तो केमिस्ट्री में नहीं है अटमिक वेट इक्वलेंट मास इक्वलेंट वेट कुछ भी वर्ड यूज़ करें डाट मीनिक इस आपका मास ठीक है इक्वलेंट वेट जो है आगे नॉर्मेलिटी में अन्वर्ट होती है अगे अगे नॉर्में अगे टाट मास आपके वेट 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 अगे तो यह चैनिकल रियक्षेंट के एक्वाड इंग या आपकी वैलेंट इक वीडियम के एक्वाड इंग भी चेंज होता रहता है जिसलिए हमारे को इसके बारे में थोड़ा सा चीजों को ध्यान से समझने और जानने की जरूरत है तो equivalent mass एक important concept है और equivalent mass आपका fundamentally क्या होता है उसके बाद हम लोग discuss करेंगे एक राम equivalent mass then normality and relation between normality and molarity और उसके बाद हम जो है and factory concept तक पहुँचेंगे और equivalent mass जो है आपका chemical reaction में तीन तरीके से हम लोग इसको divide गर लेते हैं जैसे एक तो आपका equivalent mass for acid, basis and redox reaction तो यह defend करता है कि आपका equivalent mass किस तरीके से आपका equations में use होना है और आपका जो law of chemical equivalence है कि माल लीजे कभी भी 2-3 substance आपस में react करते हैं A plus B changes to C plus D तो लोग लोऑ बीजे कि आपक से एक का एक कि गर inappropriate that will react with one equivalent of another substance produce one equivalent of C and one equivalent of D so that is your law of chemical equivalent so chemical law of equivalence का अपना एक बड़ी इंपॉर्टेंस है और chemical substances का एक जासी का relation मिन जाता है कि बड़ी one equivalent आपका दूसरे substance के one equivalent से react करेगा और प्रोड़क्त के one equivalent प्रिद्यूस करेगा तो equivalent मास आपकी यह टर्म हमने कैसे बने तो साइंटिस्ट और जैसे हम लोग घर में मान लीजे चाय बनाते हैं या कोई सबजी बनाते हैं या कोई भी चीज जैसे मान लीजे सीमेंट वगारा लोग बनाते हैं तो उसका एक फार्मूलेशन होता है तो घर में जैसे हम चाय बनाते हैं तो उसका एक अपना हिसाब होता है कि वही हमें इतना दूब लेना इतनी चाही की पत्ती लेनी है और इतना चीनी लेनी है इतना पानी लेना है तो बुभक तो इन सब चीजों को बसेीजेबर नार्मल परसन जो है वह वर करता है तो नार्मल परसन जब्यापका इस तरीके से वर करता है तो एक्वैंट हम लोग जिसे महां लीजिए हमने चाहायर नने की कोई रेशिपि त्यार करें तो यदि नोके खार जा मिष्भ में ऐसे वीआ तो हम उसे के लिए क्या है गटेंगे जो हम लोग की यूल करतेजिक वही उसको पांच से मैट्विलाई करंगे अब वही चीछ हमा रागों के लिए करनी तो हम उसे दिवाइड घरते हैं तो एककरनों है आपकी इस तरीके से मतलब आपके जो chemical processes हैं वो लोग इस तरीवे से करते हैं तो equivalent mass की जो term बनाई वो हमने बनाई की equivalent mass of a substance is the mass of substance is the mass of substance which is equivalent to one part of hydrogen or 8 part of oxygen और 35.5 parts of chlorine ठीक है तो हम जो है one equivalent किसी substance का that mass which is equivalent to one part of hydrogen and 8 part of oxygen 35.5 parts of chlorine तो हम जो है hydrogen का one part लेते हैं oxygen का eight and आपका क्लोरीन का 35.5 तो ऐसे नम्बास हमने क्यों चुने पहला कोशन पर यह राइस होता है कि भई hydrogen का one oxygen का eight अधिक क्लोरीन का 35.5 हाइड जायागा अधामिक नम्बर यह अधामिक मास माल लेते चली है और रेट अक्सिजन क्यों जायागा आपका कुछ लों क्या माल लेते कि अधामिक नम्बर है और यह इसका अधामिक मास तो अक्सिजन का यह आपका अधामिक नम्बर ले लिया और बागी दोनों का अधामिक मास ले लिए यह क्या मतलब हुआ पर क्या सुद सकते हैं इसके बारे में तो यह जो है आपकी अप्रोच नहीं इस डाट नम्बर क्या हम इसको लिए सकते हैं का अधामिक वेट डिवाइड वाय तू कि कि डिवाइड वाय तू भी लिख सकते हैं इसको नहींैं तो इह पिर आपने एक की डिवाइड गरी और इसमें फिर आपने 1 की डिवाइड करें तो ऐसा क्यों करा कुश्चन यह राइस होता है तो यह आप इनके फार्मुले बनाटे देखें सोडियूं के साथ तो सोडियूं का एन एच ऑक्सिजन का साथ एन डूओं एंड लोरिन के साथ इसका इसके 23 पार्ट से लिएक करता है इसका 35.5 इसके आपके हों कितने बारट से तक करता है 236 पॉटीशिक तो यह हम आपका जो है कि जितना राय्डोजन का जो एक्वलेंट है यह इतना है आपका ऑक्सिजन उसके डबल सोडियम से कंपाइंग करना था क्यों कि सोडियम ऑक्सिजन की वैलेंसी आपकी क्या है तो आपका एक सबसे फैना रिलीशन नहीं जाता है इक्वलेंट इक्वलेंट मास ओफ एलिमेंट इस इकास तू अटमिक मास दिवाइड वाय वैल्स थीजन यह आपका रिलेशन बढ़िए थिक तो व beating जोती है एक वेर्यों मे अपने आप में जैसे आरन है कही बाछ इसकी जे a smarter यह होती है कई बार सभश के इताम फिर उती है जो है इसकेश में एकटे जहाँडाइ59 मास इसका क्या होगा और atomic mass fixed term यह बात आपको हमेशा द्हाम रखना है कि this is a valuable term this is a fixed term equivalent mass of acid तेखिए सबसे पहले आपको equivalent mass निकालते हैं वाकर दो बाते द्हाम रखना है कि आपकी दो टाइप स्कील एक्षान होती है एक आपकी 9 रॉट्प्स रियक्षण और दूसरी आपकी रॉट्प्स ठीक है तो रॉट्राप्स रिएक्षण के लिए रूट्रेगूलेशन सलग रहेंगे non-redox reaction के लिए लोग regulation अलग रहेंगे अभी हम लोग डिसकस कर रहे हैं non-redox reactions के लिए equivalent mass तो उसमें जो equivalent mass होता है non-redox reaction के लिए और acid graph equivalent mass of एन एसे इजी को स्टु क्या होता है आपका आप मॉलिपूलर मास आप एसे डिवाइड वाइड वाइड बेसी सेटी ओफ पेसी सिटी ओफ एसेट के मुलब क्या है नंबर ओफ रिप्लेसेबिल है जाएड कि आपके नंबर ओफ रिप्लेसेबिल है जैसे आपका एक्सियल है तो इसका equivalent mass क्या हो हो 36 डिवाइड वाइड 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 तो यहां पर जो है वो molecular mass के equal होगा है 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 क्या होगा आपका molecular mass divided by 2 क्यों क्योंकि इसकी basicity तो अब जैसे आपका H3PO4 है है H3PO4 और क्या होता आपका ortho phosphoric acid तो इसका equivalent mass क्या होगा molecular mass निकाल लेगा विसका molecular mass तो इसका नाम होता आपका ortho phosphoric acid तो आपने जब इसका निकालने मैठें यह दिया आप किसका H3PO3 तो इसका equivalent mass क्या होगा इसका नाम होता आपका ortho phosphorous acid तो equivalent mass of आपका हम लोग ortho phosphorous acid का निकाल लेज़े और तो ortho phosphorous acid में आपके number of replaceable a chance कितने होंगे number of है यह आपको यहां पर तीन दिखाए देरे होंगे लेकिन actual में क्या होते हैं यह तो यहां पर आपको तीन दिखाए दे रहे थे और तीन ही थे यहां पर तो कैसे इसके लिए आपको इतनों के structure को दिखना ध्यान से देखना पड़ेगा इसका जो structure होता है कि यह थी का आपकी पांच होती है ठीक है एक oxygen की आ गया एक और इसी आगया और यह बैक इसका यह आप structure देखें तो आपका तो यह जो है आपके एसे टान और रिप्लेसेबराइब नहीं यह आपका नॉन असेडिक हाइडोजन है नॉन रिप्लेसिबल हाइडोजन है ठीक है यह आपका नॉन रिप्लेसिबल एचाइडोजन है तो यह आप इसका equivalent mass नका लें तो इसका equivalent mass क्या होगा आपका molecular mass divided by 2 ठीक है equivalent mass of base Equal mass of base that is equals to molecular mass of base divided by h dt of base acidity of base counter kya hai means number of replaceable OH ions number of replaceable OH ions so jayse aapka anyway chain so iuska equivalent mass kya ho raaga aapka molecular mass divided by 1 aapka molecular mass divided by 2 aapka equivalent mass of aluminium hydroxide kya ho raaga aapka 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 molecular mass of a salt aapka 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 कैल्शियों क्लोराइड that is equals to molecular mass divided by 2 तो यह आपका 101 divided by 2 आपका इक्रेंड मास of Fe2 SO4 भी होल थाइस यह क्या होगा पैसेट को रहना है तो यहां पर आप molecular mass लेंगे इसको आप आड़ करके निकालने करें हमसे 56 into 2 plus 32 plus 64 multiplied by 3 64 के जाया 16 into 4 तो इसको आपके यहां पूट करनें divided by its total number of positive valencies तो यहां पर iron कितना है iron valency 3 होती है दो atoms है तो total positive valency आपकी हो जाएगी 6 तो इस तरीके से आप जो है equivalent mass sort the calculate correct gram equivalent mass gram equivalent mass it is the mass of substance in grams which is numerically equals to its equivalent mass कि अक्वार कि थाएग राएगई परूब कि अज़ कि कि one है एकर वाश न पतके कोनोख जैसे हम लोगं आपका है वाल मात का money इसको कह सकते हैं 1 ठीक है ग्राम इक्वलेंट मास ऑफ प्लोरीन डाट इसको से 35.5 ग्राम तो ग्राम दो यहां दो युनेट लगा देते हैं तो इसी तरीके से नंबर अफ ग्राम इक्वलेंट निकालते हैं लोग अब पर ग्राम इक्वलेंट मास के इक्वल हो जाता है जज़ा हम आगे कोश्यंस में इसका यूज करेक्ट जैसे माल दीजिए आपके पास जो है 73 ग्राम ऑफ एक्वलेंट तो यहां पर इसके नंबर अफ ग्राम इक्वलेंट कर रहेंगे 10 इको स्थो 73 डिवाइब बया दाटी 6.5 आपके किला तो यहां पर अच्वलके 2 ग्राम इक्वलेंट आपके आपके बाएव झाल झाल